और एक बड़ी खबर ग्रेटर नॉडा से जहाँ पर वाइन शॉप के सलस्मेन हरी ओम की हत्या की गई है गोली मार कर हत्या कर दी गई है हत्या की वज़ों का अभी तक पता नहीं चल पाया है ग्रेटर नॉडा से ये खबर ग्रेटर नौइडा वेस्ट न्यू हैबतपुर की घटना है बिसरक थाराक्षेतर की घटना बाइट सवार जो बेद माशों ने गूली मार कर हत्या करती हिमाशू फोन लाइन पर जुड़ गये जादा जानकारी के साथ हिमाशू कैसे ये हत्या हुई क्या जानकारी खबर को लेकर बिल्कुल देखे आपको बताने की ये ग्रेटर नौइडा वेस्ट के न्यू हैबतपुर गाउं का ममला है और मौके पर पुलिस के अलादिकारी मुजूद है बताय जा रहा है कि सेल्समैन की हत्या करती गई है इसके पीछे की वज़े जो शुरुआती जाच में इस पस्ट हुई है कि जो होता शराब लेने को लेकर विवाद हुआ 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 और इसी बीच जो बदमाश है उन्होंने सेल्समैन की गोली मारकर हत्या कर दिये बताय जा रहा है कि दो लोग थे जो मौके पर पहुँचे थे और उसके बाद कहा सुनी हुई शराब लेकर और सेल्समैन ने शराब देने को मना कर दिया थे ये रात एक बज़े के आसपास का प्रकरण बताय जा रहा है और इसी दोरान जो बदमाश से उन्होंने गोली मारकर हत्या कर दी और मौके से फरार हो गए फिलाल पुलिस ने शक को कब्ज में ले लिया पोस्माटम के लिए भेज़ दी और वहीं दूसरी तरफ उनकी तलाश भी शुरू कर दी बदमाश होगी जी ठीक है बहुत शुक्रिया तमाम जनकारी के लिए आपका है माशू लेक्टोल से खबली खबर रिटार इंस्पेक्टर के घर में चोडी हुई है करीब 20 लाग के जेवर और 25 जार रुपे कैश चोडी किया गया मोहनलाल गज में रिटार इंस्पेक्टर विजब अदौरिया के घर में चोडी हुई है माई के अंतिम संस्कार में शामिल होने गया था परिवार फॉरेंसिक चीम डॉक्स्वेट की मदद से अब चोडी का फिलासा करने में पुलिस चुची हुई है रिश्यमनी तिरपाठी इस पर ज्यादर जानकारी देंगे रिश्यमनी क्या जानकारी किस तरह से जाच कर रहे है पुलिस चोडी की घटना की पूरा मामला राजधानी लग्णों में मौहलाल दंजिलासे का है जहां पर रिटार इंस्पेक्टर उजे तुमार बतौरिया रहते हैं इसमें परिवास के साथ मौरूट का मेथी के रहने वाले हैं उनके बड़े भाई का देहान्त हो गया जिसमें उनका पूरा परिवार गया हुए अमेथी तो लौट किया है कल तब उन्हों ने देखा कि मुप दर्वाजे का ताला तूटा हुआ है जो अर्मारी है गरिकेंदर उनका भी ताला तूटा हुआ है बीस लाग रुपए के जेवर ते चोरों ने उनको जो राश्पदी का वीता पदक मिलाता उसको भी नहीं छोड़ा है करी 25 जार रुपए नजब चोरी हुए एसीपी समय तमाम पुलिस अफसरों मौके पर पहुंचने को भी बुलाए गया डॉप स्वाट को भी बुलाए गया है वहां से तमाम सबूत जुटाए जा रहे हैं ताकि इस चोरी का चलते चलते खुलासा किया जाते है ठीक है बहुत शुक्रिया तमाम जनकारे के लिए आपका